हलो एबरिबोडी विल्कम टू स्मार्ट अनलॉक यूट्यूब चैनल स्मार्ट अनलॉक मिन अपना मुबाइल अपना सलीशन स्मार्ट अनलॉक थेंक यू फर सब्सक्राइबिंग हाई फ्रेंड्स स्मार्ट अनलॉक की तरफ से मैं हूँ अनूप और आज आप दिख रहे हैं लावा एटम 3 फ्लेश कैसे करना है तो फरस्ट आपको दिखाऊंगा मैंने जो फ्लेश फैल यूज किया एटम 3 देखिए एस ट्रिपल वन इसका भर्षन है और मैं इसको फरस्ट देश्ट आप पर extract कर रहा हूँ और extract करने के बाद step by step अब follow करे फ्लेश कैसे करना है देखिए एक्स्ट्रेक्ट कॉम्प्लीट होने के बाद यहाँ पे कुछ ड्राइवर बगड़ा है इसको आफ इंस्टॉल करना और यह फ्लेश टूल है इस पीडी फ्लेश टूल लाभा एटम 3 SPD CPU से और देखिए मैंने यह पे फ्लेश टूल उपेन कर लिया और यह जो सेटिंग्स सिंबल है इस पर क्लीक करें ठीक है तो डेक्स्टॉप पर मैंने एक्स्ट्रेक्ट करके देखिए फाइल सेप किया और इसके कि फाइल के अंदर जाहिए एक और देखिए फ्रेम गार्ड fazendo है इसको अधर फैक्सारा ठीक है इसको सिलेट करना है एकको तो सेलेट करने के बाद अब को लोडिंग होने में थोड़ा टाइम लाएंगे देखिए नीचे रिंडर होड़ा है लोडिंग यानि अब के फ्लेश टूल के अंदर प्रेक फाइल लोडिंग होड़ा है ठीक है अरश लग्रीट के अब करें अब करेंगे अब करेंगे लोडिंग होने में अब को थोड़ा टाइम देना है और देखिए लोडिंग कम्प्लीट हो गए तो इसके बाद आप यह प्ले बटन दबा के स्टार्ट कर देना स्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है भूलियाम डाउन प्रेस करके फर्स्ट अफ देख सकते हैं आपका डिवाइस फ्लेश टूल के फ्लेश स्टार्टिंग होते हैं कि नहीं ठीक है कर देखी यह पर चार्जिंग मोड में आगा एडिवाइस यानि फ्लेश मोड में कनेक नहीं हुआ तो मैं फिर ट्राई करता हूँ अब भूलियाम आप प्रेस करके ट्राई करता हूँ ठीक है तब भूलियाम आप प्रेस करके मैं यूस्बी के विल को कनेक्ट कर दिया देखिए फ्लेश होना स्टार्ट हो गए ठीक है है कि तो फ्रेंस देखिए यह पे फ्लेशिंग रेंडरिंग होड़ा आप को से शोर होड़ा है अपकर रेंडरिंग परसस तो आपको थुड़ा वेट करना है अभी पस से दस मिनिट तक लग सकता है आपको फ्लेश होने में और एक चीज अपको ध्यान पर होना चाहिए फ्लेश करने से पहले आपका जो डिवाइस का बैटरी चार्ज अप टू 60 परसन आप रहना चाहिए ठीक है फ्रेंट्स तो वीडियो चलते चलते और एक चीज अपको कहना चाहते है अगर अपने हमारे वीडियो को अच्छा लगा और आगे भी हमारे वीडियो को देखना चाहते है तो वीडियो की नीचे लाल रंग पे सब्सक्राइब बटन है वहापे क्लिक करें और सब्सक्राइब हो जाएगी यह बिल्कूल फ्री है और कोई भी प्रब्लम आये तो आप कमेंट कर सकते हो मैं ज़रूर आपको कमेंट का रिप्लाइ दूँगा तो मैं प्रेंट्स आपका जो समय वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ तो वीडियो यह पर थोड़ा स्क्रीप करके दिखाता हूँ आपको यूद्ध आपको थोड़ा वेट नहीं करना पड़े तो दिखिए मैंने यह पर थोड़ा फ्रेशिंग स्क्रीप कर दिया तो दिखिए यह पर रेंडिंग डेंडरिंग के पास 192,193 टोटल पर सेगें शोह होड़ा है अभी जो डाउनलोडिंग होड़ा है वो सिस्टेम फाइल थी देखिए यह पर शोह होड़ा है सिस्टेम फाइल देखिए अभी यूजर डेटा सेक्षिन जो है यूजर डेटा सेक्षिन डाउनलोडिंग होड़ा है और दिखिए सब कुछ फ्लेशिंग कम्प्लीट होने के बाद पास्ट अपको प्रोग्रेस दिखाएंगे ठीक है अगया प्रोग्रेस में पास्ट दिखाएंगे तो आप आप समझ जाओगे कि आपका फ्लेशिंग कम्प्लीट हो गए उसका बाद अब डिवाइस के भी कि डिसकनेक करना है और मैं डिस्कनेक कर दिया देखिए यह आपको डिवाइस परे तरफ से ओन करके दिखाता हूँ कोई भी प्राबलेम नहीं आया और फ्लेशिंग 100% सक्सेस्फूल है और मैंने जो फ्लेश फाइल से यह फ्लेश किया वह फ्लेश फाइल का डाउनलोड लिंक मैं ड्रेस्क्रिप्शन में दे दिया आप वह से डाउनलोड कर सकता है ठीक है तो यह पर भी आपको थुरा वेट करना है फ्लेशिंग होने के बाद दस से पंदरा मिनीट 20 मिनीट तक आपको लग सकता है यह और डिवाइज ओन होने में तो आपको थुरा वेट करना है फ्लेश ठीक है तो यह पर मैं भी टाइम जो है वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ इसलिए वीडियो थुरा यह पर स्क्रीप्ट कर रहा हूँ कि देखें मेरा डिवाइज जो है वो पूरी तरफ से ओन हो गए और मैं आपको सेट अप करके दिखाता हूँ कि अगरी स्क्रीप नेक्स्ट ऐसे करके आप जबाइस को रेडी कर लेना ठीक है देखें विलकम मैंनों आ गए और आपका जो प्रब्लम हाँ प्रब्लम हाँ आपका होगरी कर दो आप लाइज जाय है